हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं x ray के बारे में। x ray में भी नॉर्मल आपने कई सारे x ray देखे होंगे, लंग इन्फेक्शन के x ray देखे होंगे, आंतों में रुकावट या फिर आंतों की इन्फेक्शन के x ray देखे होंगे। आंतों में कोई भी जब रुकावट आती है या फिर गैस फॉर्म होती है तो x ray कराते हैं। पेट जब ज़्यादा फूलता है तो x ray भी कराते हैं। स्पेशली इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन के केसेस में हमें x ray कराना ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन क्या आपने डेक्स्ट्रोकार्डिया का x ray देखा है? डेक्स्ट्रोकार्डिया एक्चुअल होता क्या है? डेक्स्ट्रोकार्डिया समझने के लिए आपको मैं यहाँ पर एक x ray लेकर आया हूँ और इस x ray में हम समझेंगे कि डेक्स्ट्रोकार्डिया क्या होता है और फिर समझेंगे कि नॉर्मल x ray में क्या होता है। डेक्स्ट्रोकार्डिया एक्चुअली नॉर्मल जो पोजीशन होती है हार्ट की, वो किसी भी मरीज में अपोजिट साइड में आ जाए, यानी कि नॉर्मली जो हमारा हार्ट होता है वो लेफ्ट साइड में सिचुएटेड होता है, किसी किसी पेशेंट में क्या होता है, राइट साइड में आ जाता है। ये हमारा लेफ्ट साइड है, ठीक है। पेशेंट का अगर लेफ्ट साइड में हार्ट आ रहा है इसका मतलब नॉर्मल है, और अगर राइट साइड में आ रहा है इसका मतलब एबनॉर्मल है। इस कंडीशन को हम कहते हैं डेक्स्ट्रोकार्डिया, ठीक है। तो डेक्स्ट्रोकार्डिया का x ray आज आपको हम मैं सिखाने वाला हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये बॉर्डर देखने को मिल रहा है जो कि इधर होना चाहिए। तो ये आपका क्या है, बैकबोन है जिसे हम रीढ़ की हड्डी बोलते हैं। ये आपका क्लेविकल चला गया दोनों साइड में, ये आपके रिब्स हैं, ठीक है। ये पल्मोनरी आर्टरीज वगैरह हैं, ठीक है, पल्मोनरी ब्रांचेस जो होती हैं। अब यहाँ पर हार्ट की पोजीशन आप देख रहे हैं राइट साइड में है, it means dextrocardia है। लेकिन अगर कोई पेशेंट ईसीजी कराता है और ईसीजी में कोई गड़बड़ आता है, मान लीजिए अगर ईसीजी की लीड गलत लगा दी जाती है, तो वहाँ पर भी डेक्स्ट्रोकार्डिया के सिम्टम्स पेशेंट में डेक्स्ट्रोकार्डिया देखने को मिल सकता है। उसमें हमें क्या होता है, पी निगेटिव वेव हमें देखने को मिल सकती है। अगर हम नॉर्मल x ray की बात करें तो नॉर्मल x ray में आपको दिखाना चाहूँगा, ये देखिए नॉर्मल x ray में देखिए यहाँ पर ट्रेकिया, ट्रेकिया के जो पीछे है वो वॉर्न देख रहे थे हम, शायद आपको उस वाले x ray में हमने देखा था। एओर्टिक आर्च जिसे हम बोल रहे थे वो किधर है, उस वाले x ray में इस साइड में थी, ठीक है। और ये है आपके राइट मेन स्टेम ब्रोंकस और ये आपके हैं पल्मोनरी आर्टरीज। ये जस्ट देखेंगे आप, एक चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, पेशेंट को जो पोजीशनिंग है, पोजीशनिंग पर भी डिपेंड करता है कि पोजीशनिंग पेशेंट के राइट साइड है या लेफ्ट साइड है या फिर पेशेंट के एंटीरियर एंड पोस्टीरियर है। हम डिस्कस करेंगे एंटीरियर पोस्टीरियर को कैसे पहचाने x ray को। यहाँ पर आप देख रहे हैं, हम देख रहे थे उस वाले x ray में कि जो एट्रियम का बॉर्डर था वो इस साइड में ना होके इस साइड में था और वेंट्रिकल का जो बॉर्डर था वो इस साइड में था, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल x ray है समझने के बेसिस पर। ये आपका नीचे का जो हिस्सा होता है डायफ्राम, इस हिस्से को हम बोलते हैं सीपी एंगल, इनको बोलते हैं हम, इनको भी सीपी एंगल बोलते हैं। सीपी एंगल इनको बोलते हैं कार्डियोफ्रेनिक एंगल, और इसे हम बोलते हैं सीपी एंगल जो कि कॉस्टोफ्रेनिक एंगल होते हैं, है ना। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं डायफ्राम, अगर ये वाले एंगल्स जो होते हैं वो गायब हो जाते हैं x-ray में, इसका मतलब है कि पेशेंट को हो सकता है फ्लूइड भर गया हो, पानी भर गया हो फेफड़ों में, प्लूरल इफ्यूजन जिसे हम कहते हैं। अगर कोई हार्ट गोल कोई स्ट्रक्चर देखने को मिल मिल रहा है तो हो सकता है ट्यूमर हो, हो सकता है कि कैंसरस कोई गठन हो, कैंसरस कोई वहाँ पर ग्रोथ हो रही हो। हो सकता है कि मान लीजिए पेशेंट को पेचे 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 करके छोटे छोटे दाने वाइट कलर के देख रहे हैं, तो हो सकता है पेशेंट को मिलियरी ट्यूबरकुलोसिस हो, ठीक है। या फिर पेशेंट को मान लीजिए एक लाइनिंग यहाँ पर हमें पिक्यूलरिटी दिखा रही है, हो सकता है पेशेंट को एम्फाइमा हो, पानी हवा भर गया हो, पानी भर गया हो, ऐसी कंडीशन में देखने को हम मिलता है। एम्फाइसेमा भी, एम्पाइमा और एम्फाइसेमा दोनों अलग कंडीशंस होती हैं, ठीक है। और कई सारी चीज़ें समझने के लिए है, मान लीजिए किसी की अगर रिब्स फ्रैक्चर होती है तो हमें ये जो रिब्स दिख रही है ये फ्रैक्चर हमें देखने को मिल जाएगी। तो ये है डेक्स्ट्रोकार्डिया के x-ray के बारे में। I hope अगर आपको कभी भी ऐसे x-ray देखने को मिलते हैं तो आपको समझ जाना है डेक्स्ट्रोकार्डिया का ये x-ray है, और आपको ध्यान रखना है कि कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकते हैं ऐसे पेशेंट्स में। हो सकता है कि उसकी इंटेस्टाइन है वो ब्लॉक हो जाए धीरे धीरे, रिपीट निमोनिया हो सकता है पेशेंट को, बार बार लंग्स फेफड़ों से संबंधित इन्फेक्शन हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है, साइनस इन्फेक्शन उस पेशेंट को रिपीट हो सकता है। इसके अलावा अगर कारणों की बात करें तो कई सारे कारण हैं। क्रोमोजल डिफेक्ट होता है, क्रोमोजल डिसऑर्डर्स होते हैं, कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको सिंगल जीन डिसऑर्डर्स होते हैं, है ना। कई सारे ऐसे रीज़न हैं जिनकी वजह से ये आ सकता है। और कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें कोई भी परेशानी नहीं होती है और कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं बनता है, उनके जीवन, उनका जीवन यापन है धीरे धीरे चलता रहता है। सो I hope कि डेक्स्ट्रोकार्डिया का जो x-ray है आपने समझ लिया होगा और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कुछ पूछना चाहते हो तो मुझे कमेंट कीजिए। Thank you for watching.